दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के खास कार्यक्रम आज की बात में आपका स्वागत है। आज हम झारखंड के बारे में बात करेंगे। झारखंड जो बिहार से अलग होकर एक सूबा बना और उस सूबे की पहचान आमतौर पे आदिवासी आ, समाज के लिए थी कि आदिवासी लोग वहाँ ज़्यादा रहते हैं। हालांकि अब उनकी आबादी अगर सूबे की पूरी आबादी देखा जाए तो उसके हिसाब से काफ़ी कम हो चुकी है, लेकिन फिर भी झारखंड की एक पहचान है और वो पहचान है आदिवासियों के लिए खनिज जो पदार्थ हैं जो धरती के नीचे गड़े रहते हैं उनके लिए, और साथ में जहां विकास बहुत होना चाहिए था क्योंकि बहुत अमीर स्टेट है अगर उसकी खनिज संपदा को देखा जाए, लेकिन जहां विकास वाकई नहीं हुआ है। तो एक ऐसा अमीर प्रदेश जहां के लोग गरीब हैं लेकिन कुछ अमीर लोग जिन पर राज करते हैं, उस झारखंड में इक्यासी सीटों के लिए पांच चरणों का चुनाव हो रहा है। एक चरण का चुनाव हो चुका है बीते तीस नवंबर को और अब आ, दूसरा चरण शुरू होगा आ, ये सात तारीख को, यानी सात दिसंबर को। इस चुनाव को सिर्फ झारखंड ही नहीं पूरी राष्ट्रीय राजनीति के लिए कई कारणों से महत्वपूर्ण माना जा रहा है। एक तो यह चुनाव हरियाणा और महाराष्ट्र के बाद हो रहा है। अगर देखा जाए तो आयोग जो था, निर्वाचन आयोग और सरकार अगर चाहती तो एक ही साथ चुनाव करा सकते थे तीनों प्रदेश का। शायद देश का कुछ पैसा बचता, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस को भी थोड़ा आराम रहता, पर अपेक्षाकृत छोटे राज्य के चुनाव के लिए पांच चरणों का कार्यक्रम तय किया गया और डेट भी इसकी बाद में तय की गई। इसका फायदा जो धनी दल हैं, जो पैसे वाले राजनीतिक पार्टियां हैं, उनको और धनवान उम्मीदवारों को जाहिर है मिलेगा और वो जमकर उठाते भी नजर आ रहे हैं, खूब रुपए बंट रहे हैं ऐसा कहा जा रहा है। कुछ एक इलाकों में खस्सी और बोतल से भी काम चलाया जा रहा है। अब आप कहेंगे कि खस्सी का क्या मतलब? खस्सी बकरे को कहते हैं और बोतल तो आप समझ ही रहे होंगे। तो ये खस्सी जो है झारखंड में भोले भाले आदिवासी लोगों को खुश करने के लिए खस्सी काटने का पुराना रिवाज रहा है, यानी मांस खिलाने का, गोश्त खिलाने का। और समझा जाता है कि जो साधारण गरीब जनता है, जिनको इस देश की राजनीति के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं मालूम, उनको खिला पिलाकर आसानी से वोट लिया जा सकता है। लेकिन हालात पहले के मुकाबले काफ़ी बदले हैं। इस चुनाव के नतीजों के बारे में दो तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। पहला कि क्या ये हरियाणा के नक्शे कदम पर जाएगा या महाराष्ट्र के नक्शे कदम पर, या बिल्कुल टिपिकल झारखंडी चुनाव होगा, बिल्कुल नए ढंग का चुनावी समीकरण और नए ढंग का नतीजा। मैं आमतौर पे आप, आप जानते हैं कि मैं बार-बार कह भी चुका हूं अपने कार्यक्रमों की, मैं चुनावी सर्वेक्षणों और ज्योतिषियों की भविष्यवाणियों में कतई यकीन नहीं करता।
पर एक पत्रकार के तौर पर जिसने अपने 35 साल के कैरियर में करियर में दर्जनों चुनावों को कवर किया, चुनावी समीकरणों की समीक्षा और उनसे उभरते संकेतों को पकड़ने की मैं जरूर कोशिश करता हूं और इसीलिए आज मैं झारखंड पर आपके सामने आया हूं, झारखंड को लेकर रूबरू हुआ हूं आपके सामने। झारखंड में इस वक्त भारतीय जनता पार्टी, जहां तक मेरी जानकारी है, जितना मैंने समझने की कोशिश की है, उसमें बेहाल नजर आ रही है। प्रधानमंत्री मोदी और गृह मंत्री अमित शाह की सभाओं में सभाओं से बिल्कुल फिजा बदल नहीं पा रही है। जैसा कि सोचा गया था कि वो फिजा को बदल डालेंगे, माहौल को बिल्कुल बदल डालेंगे। विडंबना देखिए कि अपने को विकास पुरुष कहलाने के शौकीन हमारे प्रधानमंत्री मोदी को पौराणिक आख्याकार बनना पड़ रहा है वहां जाकर। उन्होंने रांची के पास खूंटी की एक सभा में बड़ी तकरीर की और उसमें फरमाया कि रामचंद्र जी, वहां उनको वहां के झारखंड के आदिवासियों के बीच लंबे समय तक रहना पड़ा और उनके आदिवासियों से लंबे रिश्तों के कारण ही वो मर्यादा पुरुषोत्तम बताए। ये हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी वहां के आदिवासियों की चुनाव सभा में उन्होंने पिछले दिनों कहा। तो अब पता नहीं यूपी, बिहार, छत्तीसगढ़ या मध्य प्रदेश में मोदी जी अपनी भावी चुनाव सभाओं में जाएंगे तो राम जी के बारे में क्या-क्या कहेंगे, क्या-क्या नए पौराणिक खुलासे करेंगे। फिर वहां भी कुछ बताना होगा कि भाई राम जी यहाँ आए थे तो उन्होंने क्या-क्या किया था, या इन प्रदेशों में राम जी का क्या योगदान रहा, या उन प्रदेशों की जनता ने राम जी को मर्यादा पुरुषोत्तम बनने में मदद की या नहीं की, ये सब समझाना पड़ेगा। तो इस तरह से देखा जाए तो राम जी से चुनाव को जोड़ने की अगर जरूरत पड़ गई झारखंड में तो यकीनन यह चुनाव भारतीय जनता पार्टी के लिए बहुत तकलीफदेह, बहुत मुश्किल और बहुत चैलेंजिंग लगा, लग, लग रहा है। यही नहीं, ये भी कहा जा रहा है कि चुनाव में दोनों जो बड़े नेता भारतीय जनता पार्टी हैं कि पार्टी के हैं, जिनकी चुनाव सभाओं को बड़े अद्भुत ढंग से नियोजित किया गया है। जैसे कल्पना कीजिए कि किसी एक क्षेत्र में चुनाव होने वाला है, पोलिंग हो रही है, तो उसके बगल के चुनाव क्षेत्र में भी कई जगह सभाएं तय की गई हैं ताकि अगल-बगल प्रभाव पड़ सके। चुनाव का पहला चरण 30 नवंबर को था, जैसे मैंने आपको बताया 13 सीटों पर था। इकहत्तर फीसदी के आसपास वोटिंग हुई और ये लगता है कि जो एंटी इनकम्बेंसी का संकेत इसको माना जा रहा है। स्थानीय प्रेस भी यही बात कह रहा है। और मैंने आज सुबह जब मैं आपके सामने आना आने की तैयारी कर रहा था तो मैंने वहाँ के राजनीतिक कार्यकर्ताओं से, जर्नलिस्ट से, यहाँ तक कि कुछ ऑफिशियल्स जो मेरे पुराने दोस्त हैं, जब मैं झारखंड में जर्नलिज्म के जर्नलिज्म के लिए जाता था, रिपोर्टिंग के लिए जाता था, उन लोगों से भी मैंने बात की और सबका ये कहना है कि पिछली दफ़ा से इस बार पहले फेज की जो चुनाव क्षेत्र हैं वहाँ पर bjp उस तरह की सीटें नहीं पाएगी, उस तरह के परिणाम, उस तरह के नतीजे बिल्कुल नहीं आएंगे। इन तेरह सीटों में अगर भारतीय जनता पार्टी आधी सीटें जीत जाए तो बहुत बड़ी बात होगी, ऐसा बहुत सारे पॉलिटिकल ऑब्जर्वर्स का कहना है। और मैं तो भारतीय जनता पार्टी के भी कई ऐसे लोगों से मैंने बात की जो बहुत ही मजबूत वहां के एक्टिविस्ट माने जाते हैं, वो भी ये कह रहे हैं कि फर्स्ट फेज में उनकी स्थिति बहुत खराब है। गैर आदिवासी और आदिवासी दोनों की आबादी इस इलाके में है, पर कारोबार और खेतीबाड़ी पर गैर आदिवासी प्रभावी हैं। झारखंड के पिछले चुनाव को अगर देखा जाए, लोकसभा के बाद, वो तुरंत 2014 के बाद हुए थे विधानसभा के चुनाव, और देश में तब गजब की मोदी लहर थी, पर झारखंड में भारतीय जनता पार्टी 2014 के विधानसभा चुनाव में भी बहुमत नहीं हासिल कर सकी। उसे मात्र छत्तीस सैंतीस सैंतीस सीटें संभवतः मिली थी और बहुमत के लिए उसे निर्दलियों और बाबूलाल मरांडी की पार्टी के जीते आठ में से छह विधायकों को तोड़ना पड़ा था। आजसू उसके साथ थी। इस बार भारतीय जनता पार्टी ने अपना काम बनाने के लिए मुझे ऐसा लगता है कि कुछ नए ढंग की रणनीति अपनाई है। उसने गठबंधन बनाने के बजाय गठबंधन तोड़ा या तोड़वाया है। आजसू उसके साथ सरकार में है, बड़ी दिलचस्प बात है, उसके मंत्री अभी भी मंत्री हैं, लेकिन आजसू गठबंधन से बाहर है, गठबंधन से अलग चुनाव लड़ रहा है। उसके मंत्री भी प्रचार कर रहे हैं अपनी ही सरकार के मंत्रियों के खिलाफ, अपनी ही सरकार के विधायकों, जो समर्थक विधायक हैं उनके खिलाफ। ये भी अनोखा हिस्सा है। एक उनका सांसद भी है और वो एनडीए का हिस्सा है, पर वो एनडीए या bjp के विरुद्ध काम कर रहे हैं, उनके खिलाफ चुनाव लड़ रहे हैं, बल्कि उनकी धर्मपत्नी स्वयं उम्मीदवार हैं जो bjp से टकराव जिनका है। तो बड़ा दिलचस्प ये चुनाव है कि आजसू विधानसभा चुनाव में अलग क्यों हो गई। उसकी वजह बताया ये जाता है कि यह भी भारतीय जनता पार्टी की रणनीति का एक हिस्सा है, जिससे कि झारखंड मुक्ति मोर्चा और congress राजद जो गठबंधन के समर्थकों में कुछ विभाजन किया जा सके। जो ये JMM की अगुवाई वाला गठबंधन है, उसके वोट बैंक में सेंध लगाने के लिए एक संगठन को बाहर कर दिया गया, ताकि वो ये कह सके कि साहब असल विकल्प तो bjp के खिलाफ वो पेश कर सकता है, और एक तरह की भ्रम की स्थिति एक क्रिएट कर दे कंफ्यूजन लोगों में, ये स्ट्रेटजी है। इसी तरह बाबूलाल मरांडी साहब, वो पहले congress में थे, बीच में उन्होंने गठबंधन के साथ लड़ने का इरादा जाहिर किया, लेकिन अब चुनाव जब आया तो वो बिल्कुल अलग चुनाव लड़ रहे हैं। इनके बारे में भी यही कहा जाता है कि वो संभवतः भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष amit shah से उनकी कोई मुलाकात हुई थी और उस मुलाकात के बाद ये हुआ कि भाई वो अब गठबंधन में नहीं रहेंगे, अलग चुनाव लड़ेंगे। वैसे भी बाबूलाल मरांडी के बारे में मैं आपको बता दूं, आपको याद होगा, हमारे दर्शक, हमारे जो श्रोता हैं बहुत सुधी हैं, बहुत ही समझदार हैं, कि ये झारखंड के पहली जो सरकार बनी थी नया राज्य बनने के बाद, उसमें ये भाजपा के मुख्यमंत्री रहे, ये भारतीय जनता पार्टी के पुराने नेता रहे हैं। तो मेरा जो ये अंदाज है वो बिल्कुल निराधार और कपोल कल्पना और गप नहीं है कि आजसू को और बाबूलाल मरांडी को अलग चुनाव लड़ने का जो एक मौका दिख रहा है आपको आपको लग रहा है कि शायद ये bjp से टूट कर लड़ रहे हैं। मुझे लगता है कि ये bjp की स्ट्रेटजी है कि अपने वोट बैंक को कंसोलिडेट करना और झारखंड मुक्ति मोर्चा congress राजद गठबंधन का जो वोट बैंक है उसमें सेंध लगाने के लिए बाबूलाल मरांडी, जिनका आमतौर पे माना जाता है कि जो गैर आदिवासी आबादी है, हालांकि वो स्वयं आदिवासी हैं, लेकिन उनकी जो पार्टी है वो गैर आदिवासी लोगों के बीच में, खासकर जो ओबीसी हैं या पिछड़ी, अत्यंत पिछड़ी जातियों के लोग हैं, कुछ एक इलाकों में कोडरमा से लेकर गिरिडीह के बीच में, चतरा के बीच में, उन इलाकों में ज़्यादा इनका प्रभाव माना जाता है। तो ऐसा लगता है कि कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए विपक्षी खेमे में, विपक्ष के जनाधार में एक bjp की ये दिलचस्प स्ट्रेटजी है, जिसको आमतौर पे मीडिया वहां का, झारखंड का या इवन नेशनल मीडिया ये मानकर चल रहा है कि अरे वाह, ये तो bjp के खिलाफ बहुत बड़ी बगावत हो गई। मुझे ये बगावत नहीं, मुझे ये संयोजन, कोऑर्डिनेशन लग रहा है bjp का। और ये इस चुनाव में मुझे लगता है अगर क्लिक कर गई ये स्ट्रेटजी bjp की तो बहुत दिलचस्प होगा। bjp को शायद जो उसकी हालत बहुत पंचर है, बहुत खस्ता हाल दिख रही है, उसमें शायद कुछ इजाफा हो जाए, शायद कुछ उसको फायदा हो जाए। अब आइए सात दिसंबर को जो चुनाव हो रहा है उसके बारे में। बीस सीटों पर यहां चुनाव हो रहा है। पांच फेज में सर्वाधिक सीटें जो हैं वो सात दिसंबर को जो पोलिंग होगी, यानी सेकंड फेज, उसमें है। और मजे की बात है कि जमशेदपुर ईस्ट की वो सीट भी शामिल है जहां मुख्यमंत्री raghuvar das, भारतीय जनता पार्टी के बेहद अलोकप्रिय मुख्यमंत्री, मैं जब अलोकप्रिय कह रहा हूं तो उनके साथ मैं कोई अन्याय नहीं कर रहा हूं, bjp में भी वो अलोकप्रिय हैं। और अलोकप्रिय अगर ना होते तो उनके वरिष्ठ मंत्री जो एक जमाने में चीफ मिनिस्टर पद के दावेदार थे, स्पीकर भी बनने वाले थे, वो सरयू राय जो अभी भी कैबिनेट में अभी रहे हैं, पता नहीं अभी क्या उनकी स्थिति है, अब तो उन्होंने इस्तीफा दे दिया, खैर हो दे दिया होगा अपने पद से, लेकिन सरजू राय साहब उनके खिलाफ मैदान में हैं, जो narendra modi जी के एक जमाने में बहुत निजी मित्र थे। दोनों आरएसएस से जुड़े हुए bjp के कमिटेड कार्यकर्ता रहे हैं और माना यह जाता है कि bjp के केंद्रीय नेतृत्व में आज जितने बड़े नेता हैं वो सब सरजू राय के साथ काम कर चुके हैं। ये बिहार झारखंड जब ज्वाइंट प्रदेश था उन दिनों भी बड़े मंत्री, अरे बड़े नेता माने जाते थे संघ परिवार से जुड़े नेताओं में। और दिलचस्प बात यह है कि इन्होंने बिहार के मुख्यमंत्री लालू प्रसाद और मधु कोड़ा जो मुख्यमंत्री यहाँ के झारखंड के रहे हैं, इनके खिलाफ जो भ्रष्टाचार के मामले थे उसमें तमाम तरह की केसेस को आगे बढ़ाने में सरजू राय का बड़ा योगदान रहा है। तो ये माना जाता है, वो दावे, वो स्वयं भी दावा करते हैं और उनके समर्थक भी कि दो दो मुख्यमंत्रियों को उन्होंने जेल भिजवाया और अब वो कह रहे हैं कि ये तीसरा मुख्यमंत्री जो है इसको भी हम कुछ करेंगे। अब मैं ये नहीं कह रहा हूं कि वो अपनी पार्टी के ही मुख्यमंत्री के खिलाफ क्या करेंगे, लेकिन उनका इशारा यही है कि इनको भी जेल भिजवाएंगे, क्योंकि उनके उनके मुताबिक, मैं इस बारे में मैं कुछ नहीं कह रहा हूं, जो वो कह रहे हैं वो मैं कोट कर रहा हूं। वो बार बार कहते हैं कि ये भी गलत हैं, ये भी भ्रष्टाचारी हैं वगैरह। मैं ऐसी कोई बात नहीं कह रहा हूं, मैं तो बस ये कह रहा हूं कि ये जो मुख्यमंत्री हैं वो जनता में तो अलोकप्रिय है ही हैं, अपनी पार्टी के अंदर भी अलोकप्रिय हैं, वरना ये कैसे संभव था कि एक मुख्यमंत्री के खिलाफ उसी का मंत्री चुनाव लड़े और वो भी जो आरएसएस यानी संघ परिवार से जुड़ा मंत्री हो। और मजे की बात है कि जमशेदपुर ईस्ट के मैदान में congress ने अपने प्रवक्ता, जो बड़े चर्चित प्रवक्ता हैं बल्लभ गौरव, उनको चुनाव में उतार दिया है। gaurav ballabh जो हैं वहां पर जमशेदपुर में उनका कोई और कनेक्शन नहीं रहा है सिवाय इसके कि वो वहां प्रोफेसर रहे हैं, वहां के एक इंस्टीट्यूट में वो पढ़ाया करते थे और काफ़ी अच्छे शिक्षक थे। रहने वाले संभवतः वो राजस्थान के हैं, लेकिन चुनाव लड़ रहे हैं जमशेदपुर में। और चूंकि congress के पास इस वक्त बहुत बुरी स्थिति थी, उसके जो अध्यक्ष थे वो इस्तीफा दे चुके थे, वो किसी और पार्टी में शामिल हो गए थे और ले देकर ऐसा लगता था कि कौन लीड करेगा congress को। congress का झारखंड में इतना बुरा हाल पहले सांगठनिक तौर पे कभी नहीं देखा गया। शायद इसीलिए congress आला कमान ने gaurav ballabh को वहां पर जमशेदपुर के मैदान में उतारा कि एक पढ़ा लिखा बंदा है, और पढ़ा लिखा बंदा के अलावा काफ़ी मीडिया में चर्चित रहे पिछले दिनों, क्योंकि उन्होंने bjp के जो प्रवक्ता हैं काफ़ी मीडिया में, खासकर टेलीविज़न चैनल जो हैं हिंदी के, उस पर काफ़ी चर्चित माने जाते हैं। तो वो sambit patra साहब को उन्होंने किसी टीवी चैनल की डिबेट में जब वो बार बार कहते थे कि इंडियन इकॉनमी जो है जल्दी ही मोदी जी की अगुवाई में फाइव ट्रिलियन डॉलर की हो जाएगी, तो उन्होंने कहा भाई ये तो बता दो कि फाइव ट्रिलियन में कितने जीरो होते हैं। तो ये वो सज्जन हैं जिन्होंने कितने जीरो पूछकर sambit patra को बिल्कुल खामोश कर दिया, बल्कि सख्ते में डाल दिया। और उनको congress पार्टी ने जो 2017 में पार्टी में आए हैं उनको बाकायदा मुख्यमंत्री पद के मुख्यमंत्री पद पर जो आदमी बैठा है bjp का, उनके खिलाफ चुनाव में उतार दिया। अब देखना है कि इस त्रिकोणीय मुकाबले में होता क्या है। और दोस्तों मैं आपको बताऊं कि इस चुनाव में जो bjp की बुरी स्थिति है उसकी वजह यह है कि पांच सालों में raghuvar das जी ने वाकई कुछ किया नहीं है। सिर्फ कुछ सड़कें बनी हैं, गलियां बनी हैं और टॉयलेट बने हैं, लेकिन टॉयलेट में हो क्या रहा है ये बड़ी दिलचस्प नज़ारा है झारखंड का। मैं बीच में एक बार जाने का मौका मिला, झारखंड में टॉयलेट तो बन गए लेकिन पानी नहीं है। अब उस टॉयलेट में क्या होता है, ताला बंद हो जाता है। तो निर्माण की योजनाओं का क्या बुरा हाल हो सकता है भारत जैसे मुल्क में, अगर वो देखना हो तो आप झारखंड में जाकर देखिए। तो ये हाल है। अब कारपोरेट जो है वहां पर मालामाल जरूर हुआ है। मुख्यमंत्री कार्यालय दिल्ली के निर्देश पर बाहर के उद्योगपतियों और ठेकेदारों को काम बांटता रहा है। ये सभी जानते हैं कि raghuvar das जी का जो मंत्रालय है, मैं जो सेक्रेटेरिएट है, वो दरअसल दिल्ली के सेक्रेटेरिएट से एक खास जो सेक्रेटरीट दिल्ली का है उससे निर्धारित होता है, वहीं से सब कुछ तय होता है, क्योंकि सभी मानकर चलते हैं bjp में कि ये एक कमजोर सीएम है और कमजोर सीएम एसर्ट नहीं करते, इसलिए दिल्ली उनको नियंत्रित करता है। पहले congress पर यह आरोप लगता था कि कांग्रेसी मुख्यमंत्री जो भी होता है बिहार, यूपी, झारखंड वगैरह में, वो सब दिल्ली के इशारे पर चलते हैं आला कमान के। लेकिन सच यह है कि झारखंड में भी इस वक्त वही स्थिति है कि वो bjp आला कमान जो चाहता है झारखंड सरकार में वही होता है। झारखंड गरीब है पर झारखंडी, झारखंडी गरीब हैं लेकिन झारखंड अमीर है, जैसा मैंने पहले कहा। तो इसीलिए मोदी शाह के लिए भी झारखंड जीतना बहुत जरूरी है। ये जादुई जमीन है झारखंड, और ये जादुई जमीन जो है इसके नीचे विपुल खनिज भंडार है। अदानी अंबानी को सूबे से इसीलिए प्यार है। अंबानी का एक अफसर यहाँ से राज्यसभा सांसद तक बन जाता है। अब सोचिए, जो अंबानी साहब के साथ काम करता है वो यहाँ से इतना क्लाउट उसका हो जाता है या इतना ज़्यादा वहाँ के नेताओं को लगता है कि इन लोगों से रिश्ते अच्छे बनाकर चलना है कि वो राज्यसभा में भेज दिया जाता है। ऐसे कई और लोग हैं जो पॉलिटिकल पार्टी के बहुत सारे नेता जो परेशानियों में होते हैं मुकदमों को लेकर, अगर उनकी कोई वकालत कर देता है ठीक ठाक कोई वकील, तो वो भी राज्यसभा में आ जाता है। ये बहुत होता रहा है यूपी भी, खासकर बिहार में और झारखंड में। तो झारखंड की स्थिति यह है कि झारखंडी जो जमीन है झारखंड की अपनी, वहां से उभरने वाले जो वास्तविक लड़ाकू लोग हैं, संघर्षी लोग हैं, जो अपने सूबे को, अपनी जनता को वाकई बेहतर बनाना चाहते हैं, उसको उसका निर्माण चाहते हैं उस प्रदेश का, क्योंकि नया प्रदेश है, उनको तवज्जो उतनी नहीं मिलती रही है जितनी बाहर के लोगों को या जिनको आला कमान किसी पार्टी का चाहता है उनको। ये झारखंड की एक खास स्पेसिफिक, एक विशिष्ट परिस्थिति है। इसीलिए मुझे लगता है कि अब देखना है कि इस झारखंड के चुनाव में क्या होता है। महाराष्ट्र का मैंने उदाहरण इसलिए शुरू में दिया कि महाराष्ट्र की तरह ही हो सकता है कि bjp सिंगल लार्जेस्ट पार्टी हो जाए, ये हो सकता है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि यही होगा, लेकिन ये एक संभावना है। लेकिन क्या वहां कोई sharad pawar है जो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी जिसके पास बहुमत न आवे और जिसको कोई दूसरी पार्टी अपना समर्थन न दे आजसू की, आजसू के अलावा, क्या वो सरकार बना लेगी? तो sharad pawar जैसा एक आदमी जरूर झारखंड में चाहिए था जो इस पोलराइजेशन को न होने दे, खासकर bjp के पक्ष में। वो एक कमी जरूर है। दूसरी बात कि विपक्ष जो है वो बिखरा हुआ है, उसके पास खासकर झारखंड मुक्ति मोर्चा को छोड़ दिया जाए तो शेष जो पार्टियां गठबंधन की हैं, congress हो या रा-, राष्ट्रीय जनता दल हो, इन दोनों के पास न तो संगठन है और न तो नेता है। सच्चाई यह है और यही कारण है कि सारा दारोमदार इस वक्त अगर है विपक्ष का, विपक्षी राजनीति के फ्यूचर का, तो वो JMM पर है और उसके नेता hemant soren एक अकेले नेता के तौर पे, जैसे sharad pawar वहां दौड़ रहे थे महाराष्ट्र में, वैसे यहां वो दौड़ रहे हैं। और कुल मिलाकर अब देखना यह है कि hemant soren अपने पिता के नक्शे कदम पर चलते हुए क्या झारखंडी पॉपुलेशन को, पुराने shibu soren, नए बाद के shibu soren नहीं, क्या उनकी तरह मोबिलाइज कर पाते हैं, एक ये सवाल है। और दूसरा सवाल है कि अगर महाराष्ट्र जैसा कुछ नहीं हो पाया तो क्या हरियाणा जैसा झारखंड में होगा, जहां बहुमत तो भले न मिले bjp को, लेकिन सिंगल लार्जेस्ट पार्टी आ जाए और तोड़ फोड़ कर किसी दुष्यंत चौटाला जैसे किसी भी आदमी को जो वहां पर किसी 10 या 15 या 8 या 6 सीट जीतता है उसको मिलाकर सरकार बना ले। तो ये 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 सूरत हाल है। लेकिन अगर जनता का मिजाज देखा जाए तो जनता हर हालत में भारतीय जनता पार्टी से खिन्न है, नाराज है, उदास है और कुल मिलाकर मोहभंग दिखाई देता है उसका। और ये दोनों नेताओं की रैलियों में, मुख्य प्रधानमंत्री और गृह मंत्री दोनों की रैलियों में जिस तरह कुर्सियां खाली पड़ी रहती हैं, उतनी भीड़ नहीं आ रही है, उतनी तालियां नहीं बजती हैं, उतने खुशहाल चेहरे नजर नहीं आते हैं। उसकी वजह यही है कि झारखंड की जनता को वाकई उसका हक नहीं मिला है, जबकि bjp की सरकारें लगातार वहां रही हैं। सिर्फ दो ही गैर भाजपा मुख्यमंत्री बने अगर इन सही अर्थों में देखा जाए तो। तो ये सूरत हाल दोस्तों झारखंड का है जो मैं आपसे शेयर करना चाहता था। और बाकी अभी चुनाव का सिलसिला चलता रहेगा, 23 दिसंबर को आएगा नतीजा, हो सकता है उसके पहले भी हम मिलें और झारखंड पर एक बात बात करें। लेकिन ये जरूर कहूँगा कि ये जादुई ज़मीन है झारखंड, जहाँ इतना धन ज़मीन के नीचे है, इतनी संपदा नीचे है उसके, लेकिन लोग कितने बेहाल हैं, लोग कितने गरीब हैं, लोग कितने परेशान हैं। तो ये जादुई ज़मीन का अंधेरा है। इस अंधेरे को कौन सी सियासत रोशनी देगी, ये तो कम से कम इस चुनाव में तय नहीं हो रहा है, लेकिन आगे अगर तय होता है तो बहुत बड़ी बात होगी झारखंड के हक में। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।